अस्सलाम वालेकुम डियर लर्नर्स, और हम बात कर रहे हैं Characteristics of Successful Entrepreneurs की। पहले वीडियो में आपने देखा कि हमने बात की थी passion for business, tenacity despite failure, execution intelligence और डिसिप्लिन होने की। इस वीडियो में हम बात करेंगे being self starter, strong work ethics, open mindedness और सेल्फ अश्योरेंस की। सबसे पहले तो हम बात करते हैं सेल्फ स्टार्टर की। आप में से कितने ही साथी ऐसे हैं जो हर रोज़ मोटिवेशनल कोट्स पढ़ते हैं या उसको अपने सोशल मीडिया पे शेयर करते हैं या आप किसी मोटिवेशनल स्पीकर को सुनने के लिए जाते हैं। ये बात याद रखिएगा, आपको बहुत से लोग बहुत सी अच्छी बातें कह सकते हैं, बता सकते हैं, आपको रास्ता दिखा सकते हैं, बट डे एंड के ऊपर ये सारी मोटिवेशनल कोट्स तब तक काम नहीं करती जब तक कि आप खुद सेल्फ स्टार्टर ना हो। आपने देखा होगा आजकल एक टर्म इंटरनेट पे बहुत इस्तेमाल होती है, मोटिवेशनल गार्बेज। मोटिवेशनल गार्बेज का कॉन्सेप्ट आया था वो ये कि मोटिवेशनल कोटेशंस बहुत ज़्यादा हैं, अब तो मोटिवेशनल स्पीकर्स भी बहुत ज़्यादा हो गए हैं, but despite of having so many different sources जहाँ से हम मोटिवेशन पकड़ सकते हैं, बाज़ औक़ात हमारे अंदर से वो सेल्फ मोटिवेट मोटिवेशन नहीं आ रही होती जिसकी हमें ज़रूरत होती है। वजह, हम बेसिकली सेल्फ स्टार्टर नहीं होते। आपने जो भी करना है ख़ुद करना है। आपका जो भी पैशन होगा वो ख़ुद का पैशन होगा, आपका जो भी रास्ता होगा वो ख़ुद का इख्तियार किया हुआ रास्ता होना चाहिए। बाज़ औक़ात दूसरे भी आपको अच्छा रास्ता दिखाते हैं, लेकिन उस रास्ते पे जाने के लिए again the choice is yours, आपकी अपनी मर्ज़ी होती है। सो अगेन I repeat, कहीं आप मोटिवेशनल गार्बेज में ना फंस जाएं कि आपके पास हर रोज़ ढेर सारी मोटिवेशनल कोट्स हैं, आप हर रोज़ बहुत अच्छे मोटिवेशनल स्पीकर्स को सुन रहे हैं, आप एंटरप्रेन्योर्स के बिब्लियोग्राफीज पढ़ रहे हैं, आप ट्रेनिंग्स में जा रहे हैं, लेकिन डे एंड के ऊपर अगर आपके बिजनेस में कोई प्रॉब्लम आ गया है तो आप उसको सॉल्व नहीं कर रहे। सेकेंड मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़, स्ट्रॉन्ग वर्क एथिक्स। बहुत से लोगों की राय ये है कि अगर आप एक बिजनेसमैन हैं तो वर्क एथिक्स के बारे में आपको सोचने की ज़्यादा ज़रूरत नहीं है, because everything is fair in business. But I repeat, आप इस वक्त ग्लोबली जितनी बड़ी एंटरप्राइजेज हैं, जब आप उनके बारे में पढ़ेंगे तो जो चीज़ आपको सबसे पहले नज़र आएगी वो उनकी वर्क एथिक्स होंगी। वर्क एथिक्स के बगैर कोई भी बिजनेस ग्रो नहीं करता। अ, हमारे यहाँ एक जनरल राय ये पाई जाती है कि जो सोशल कॉरपोरेट रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो सिर्फ लार्ज ऑर्गेनाइजेशंस का काम है। अगर आप छोटे पैमाने पे काम कर रहे हैं तो कॉरपोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी आपका काम नहीं है।
But again irrespective of the size of the business, जब आपके पास लोग काम कर रहे हैं तो अगेन वो आपके साथ काम कर रहे हैं, वो आपकी वैल्यूज़ को कैरी करते हैं। जिस चीज़ को आप वैल्यू देंगे वो भी उन्हीं चीज़ों को वैल्यू देंगे। सो, इसीलिए अगर आपके वर्क एथिक्स नहीं है, आपके डूज एंड डोंट्स नहीं है, आप उनको राइट और रॉन्ग की अगर तमीज़ नहीं सिखा पाएंगे तो वही रिफ्लेक्शन आपके एम्प्लॉयज़ के अंदर नज़र आएगी। डे एंड के ऊपर शायद इनिशियल आपको सक्सेस मिल जाए, but for a long time success work ethics का होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। फिर उसके बाद हम बात करते हैं ओपन माइंडनेस की। ओपन माइंडेड होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और जितने भी कामयाब एंटरप्रेन्योर्स हैं, जब भी आप उनसे बात करेंगे तो आपको जो चीज़ सबसे पहले क्लिक करेगी उनसे बात करते हुए वो यही होगी कि वो ओपन माइंडेड लोग हैं। अच्छा, ओपन माइंडेडनेस से हम क्या समझते हैं? We have our own lens जिससे हम लोगों को देखते हैं, सुनते हैं और अपनी जजमेंट्स और इवैल्यूएशंस करते हैं। हम जजमेंटल हो जाते हैं, हमारे अंदर शायद टॉलरेंस नहीं होती। ख़ास तौर पे सक्सेसफुल एंटरप्रेन्योर्स की जो सबसे एक अहम करेक्टरिस्टिक है वो है tolerance for ambiguity. Future is very uncertain. आप प्रोडक्ट मार्केट में लेके जा रहे हैं और आपको कुछ मालूम नहीं है कि मार्केट बिहेवियर, कंज्यूमर बिहेवियर क्या होगा आपके प्रोडक्ट को लेके। आप सिर्फ उसको प्रिडिक्ट कर सकते हैं। सो, आपके पास टॉलरेंस फॉर एम्बिग्विटी है क्या? आपके पास रिलीजियस या रीजनल या कल्चरल वैल्यूज़ के लिए टॉलरेंस है? क्या आप अपने पर्सनल बाइसेस को साइड पर रख सकते हैं? क्योंकि जब अगर आप प्रोडक्ट डिज़ाइन करें लोकल मार्केट्स के लिए तो काफ़ी हद तक ठीक है, लेकिन जब आपने ग्लोबल मार्केट में जाना है तो आपको अपने अंदर टॉलरेंस, अपनी पर्सनल बाइसेस सब एक साइड पर रखनी पड़ेगी और टॉलरेंस दिखानी पड़ेगी for the ambiguity and for the cultural diversity. आखिर में हम बात करते हैं सेल्फ अश्योरेंस की। सेल्फ अश्योरेंस है आपका अपनी ज़ात पर एतमाद। आप सब रिसोर्सेज पूल कर रहे हैं, आप एक बिजनेस खड़ा कर रहे हैं, आप लोगों को कन्विंस कर रहे हैं कि वो आपके बिजनेस में इन्वेस्ट कर रहे हैं, या आप एक प्रोडक्ट डिज़ाइन कर रहे हैं और आप अगर ख़ुद ही कॉन्फिडेंट नहीं हैं तो आप किस तरह उस प्रोडक्ट को मार्केट में लेके जाएंगे। इन अदर वर्ड्स, अगर इस प्रोडक्ट को मुझे बेचना है और मुझे अपने ही प्रोडक्ट पे कॉन्फिडेंस नहीं है तो जब मैं इसको बेचने के लिए जाऊंगी तो मैं शायद बहुत से लोगों को इसके बारे में कन्विंस ना कर सकूँ। क्या आप सेल्फ अश्योर्ड हैं? क्या आप कॉन्फिडेंट हैं? क्या आपको मालूम है कि आपका बिजनेस आइडिया अच्छा है? क्योंकि आपको इनिशियली बहुत से लोग मिलेंगे जो ये कहेंगे आपकी प्रोडक्ट अच्छी नहीं है, आपके प्रोडक्ट डिज़ाइन जो है वो फॉल्टी है, आपने ठीक मार्केट में एंटर नहीं किया। बहुत से अच्छी राय देने वाले, बहुत से बुरी राय देने वाले। डे एंड के ऊपर तमाम तर ओपिनियंस के बावजूद फैसला आपको करना है। सो इसलिए आपको सेल्फ अश्योर्ड होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। If you are confused you can not be a successful entrepreneurs. कुछ और कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में बात करते हैं इन द नेक्स्ट वीडियो.